Hello everyone, welcome to Aryan Academy. I am Ravi Jain. आज मैं आप लोगों के सामने ज्योमेट्री से रिलेटेड बहुत ही इंपॉर्टेंट फार्मूला एक्सप्लेन करने वाला हूं और उन्हें समझाने वाला हूं। ये फार्मूला आपको NCERT, CBSE fifth standard से लेकर ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक और competitive exam like UPSC, GPSC, SSC, whatever, इतनी जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स है उसमें ये सारे फार्मूला आपको बहुत ही यूजफुल रहेंगे। फार्मूला समझने से पहले मैं आप लोगों को सबसे इंपॉर्टेंट थिंग यानी कि शेप्स, आप प्राइमरी लेवल पर इन शेप्स से बहुत ही परिचित रहोगे। आप इंट्रोड्यूस प्राइमरी लेवल से ही हैं इनसे। यह आपका रेक्टेंगल है यानी कि हम आयत बोलते हैं इसे हिंदी में, और यह आपका स्क्वायर है जिसे हिंदी में हम क्या कहते हैं, वर्ग कहते हैं। ये ट्रायंगल है जिसे हम त्रिभुज कहते हैं, और ये सर्कल है जिसे हम वृत्त कहते हैं। यानी कि प्राइमरी लेवल पर हमने इन सभी शेप्स के बारे में जानकारी ले ली है, लेकिन इनके एरियाज, इनके पेरीमीटर और वॉल्यूम रिलेटेड जो फॉर्मूला है वो हमारे लाइफ में और हर एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं हम आज कुछ ज्योमेट्रिक फॉर्मूला की। सबसे पहला शेप हमारे सामने है रेक्टेंगल। अब हमें फॉर्मूला किसका बनाना है, हमें फॉर्मूला किसका बनाना है, तो हमें फॉर्मूला इन शेप के अकॉर्डिंग इनका एरिया और पेरीमीटर लेके चलना है। अब सबसे पहली बात हमारी आती है पेरीमीटर। पेरीमीटर का मतलब होता है the sum of boundaries, the sum of boundaries, यानी कि अगर मैं देखूं ये दो जो है लेंथ है और ये जो है वो ब्रेड्थ है, यानी हम सबसे पहले पेरीमीटर रिलेटेड फॉर्मूला सीखेंगे। पेरीमीटर का सबसे पहला फॉर्मूला हमारा आता है रेक्टेंगल के लिए। मैंने आपको बताया है sum of boundary. Sum of boundary means it is a L, it is a B. L means length और B means breadth. Two time L and two time B. Perimeter यानी कि सबसे पहले perimeter of rectangle is equal to two time L plus two time B. Simple, आप कॉमन ले सकते हो, two means L plus B. It is a perimeter of rectangle. Same thing here square. Square में आपको पता है क्या होता है, स्क्वायर में चारों साइड का माप जो होता है वो कैसा होता है, सेम होता है। मीन्स ये भी एल है, ये भी एल है, ये भी और ये भी। मीन्स बाउंड्री का total L plus L plus L plus L means कितना हो जाएगा, फोर एल। तो हमारा perimeter of square, perimeter of Square, perimeter of square क्या हो जाएगा? Four time L means four L. अब बात आती है हमारे ट्रायंगल की। अब एक्चुअली ट्रायंगल में उसके अलग-अलग टाइप्स होने के कारण, ओके, उसका कोई परफेक्ट फॉर्मूला नहीं है, बट हम बोल सकते हैं the sum of three sides, the sum of three sides in triangle is a perimeter of triangle. Suppose मैं इस ट्रायंगल का एक नाम दे देता हूं X Y and Z. So perimeter of triangle क्या हो जाएगा? पेरीमीटर ऑफ ट्रायंगल क्या होगा? Sum of three sides, sum of three sides. तो हमारी थ्री साइड्स कौन सी है? X Y plus Y Z plus X Z, and the last is a circle. Actually circle का पेरीमीटर नहीं होता है, सर्कल की होती है सरकमफेरेंस। अब आप सोच रहे होंगे सर यहाँ पर पेरीमीटर यूज कर रहे हैं और आप यहाँ पर सरकमफेरेंस, तो जिन डायग्राम के शेप्स कर्व में होते हैं उनका हम क्या निकालते हैं? सरकमफेरेंस। और जिनका सेगमेंट होता है उससे क्या निकाला जाता है? पेरीमीटर निकाला जाता है। सबको ये बात समझ में आ गई, हमें सरकमफेरेंस कब निकालना है और पेरीमीटर कब निकालना है। अगर किसी डायग्राम में सेगमेंट होते हैं यानी कि रेखाखंड होते हैं तब हमें पेरीमीटर यूज करनी है, भले फिर उसमें कर्व शेप इंक्लूड हो, पर जहां पर सिर्फ हमें किसकी बात करनी हो, कर्व यानी कि वक्राकार की, तब हम क्या निकालेंगे? सरकमफेरेंस। तो circumference of circle, circumference of circle is equal to two pi R. अब आपको मैं पाई का मतलब भी इसमें समझा देता हूं। सपोज ये हमारे सर्कल का क्या है, सेंटर है, और ये इसकी रेडियस है, और अगर मैं ये डायग्राम बनाता हूं इस तरह से तो ये जो पार्ट है वो कहलाएगा इसका डायमीटर। ओके, तो हम देखेंगे जब यानी कि यहां से हम यहां शुरुआत करते हैं तब होता है पाई, और जब पूरा ये सर्कल कंप्लीट होता है तब हो जाता है टू पाई। ओके, और इसकी रेडियस को यूज मल्टीप्लाई करते हैं तब क्या मिलता है हमें टू पाई आर. तो इस तरह से पेरीमीटर और सरकमफेरेंस के हमारे कितने फॉर्मूले हुए, फोर, जिनका यूज हम सम सॉल्व करने में करते हैं। अगर मैं आपको बताऊं कि suppose B equal to five, L equal to seven, तो पेरीमीटर क्या हो जाएगी आपकी, यहाँ पर देखिए आप टू, ओरल सम सॉल्व कर सकते हैं, तो टू, एल की वैल्यू क्या लिखेंगे हम सेवन और बी की वैल्यू लिखेंगे फाइव, तो सेवन और फाइव कितना होता है ट्वेल्व, और ट्वेल्व टू जा twenty four. Okay, so easily हम क्या कर सकते हैं, फॉर्मूला यूज कर सकते हैं। दूसरा फॉर्मूला हमारा आता है स्क्वायर का, जहाँ पे सपोज मैं L is equal to eight ले लेता हूँ, so four time eight means eight plus eight plus eight plus eight, यानी कि फोर एट जा थर्टी टू। उसके बाद हमारा एक फॉर्मूला आता है पेरीमीटर ऑफ ट्रायंगल, जिसका कोई पर्टिकुलर फॉर्मूला नहीं है, बट Sum of three sides, sum of three sides means X Y plus Y Z plus X Z. Suppose अगर ये थ्री है, ये फाइव है और ये एट है, सो सिंपल हमारा आंसर क्या आ जाएगा, three plus five plus eight means three five eight, eight and eight sixteen. It is overall answer. Now circumference of circle, यहाँ पर आपके पास रेडियस का वैल्यू है। सपोज कि इस सर्कल का रेडियस आपका सेवन सेंटीमीटर है, इस सर्कल का रेडियस क्या है आपका सेवन सेंटीमीटर है, मीन्स are की वैल्यू आपको क्या मिल जाएगी सेवन, और पाई की वैल्यू, पाई के बारे में लगभग लगभग सभी स्टूडेंट्स क्या होते हैं परिचित हैं, जिसकी वैल्यू होती है three point one four and twenty two down seven. जहां पर अगर वैल्यू दी हो थ्री पॉइंट वन फोर तो यूज करनी है, और अगर नहीं दी होती है तो हमें क्या करना रहता है, ट्वेंटी टू डाउन सेवन यूज करना पड़ता है। तो आइए हम वैल्यू पुट करके देख लेते हैं, two into twenty two down seven into seven, seven से सेवन आपका क्या हो जाएगा कट, और ट्वेंटी टू टू जा फोर्टी फोर यूनिट। अब आप सोच रहे होंगे यूनिट, यूनिट का मतलब होता है centimetre, metre, kilometre, inch, foot, ये सब क्या है हमारे लेंथ, सरकमफेरेंस और पेरीमीटर के यूनिट हैं। तो हमारी सबसे इंपॉर्टेंट बात अभी जो लास्ट में मैंने बोली है वो रहेगी, because जब हम सम सॉल्व करते हैं तब हमें क्वेश्चन में जो पूछा जाता है वो इन्हीं पर बेस्ड पूछा जाता है। सरकमफेरेंस फाइंड करनी है, पेरीमीटर फाइंड करनी है, एरिया फाइंड करनी है, मीन्स सरकमफेरेंस एंड पेरीमीटर। जब आप इनके आंसर्स निकालते हैं तब वो आंसर्स ऑलवेज किस में आएंगे आपके, सेंटीमीटर, मीटर, किलोमीटर एटसेट्रा। ओके, तो ये रहा हमारा पोर्शन किस चीज़ का, ओनली पेरीमीटर और सरकमफेरेंस का। पेरीमीटर के बाद अब हम बात करेंगे कुछ area related formula. Area related formula बताने से पहले मैं आपके सामने एरिया होता क्या है उसके बारे में आपको जानकारी दूंगा। एरिया का मतलब होता है the space occupied by a flat shape और the surface of an object is known area of the object. Means एक सिंपल सी बात है, यहाँ पर आप देख रहे हैं ये रेक्टेंगल है, ये आपका स्क्वायर है, यह आपका ट्रायंगल है और यह आपका सर्कल है। तो इन डायग्राम ने जो जगह रोक कर रखी हुई है यानी घेर कर रखी हुई है वो कहलाता है एरिया। वो क्या कहलाता है आपका एरिया। मीन्स आप देखिए तीनों डायग्राम और ये सर्कल वाली डायग्राम में देखेंगे तो इन्होंने अपनी बाउंड्री से एक पर्टिकुलर स्पेस को क्या कर रखा है, घेर कर रखा हुआ है। तो ये क्या कहलाता है इनका एरिया। तो हम इनके भी फॉर्मूला की बात करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे हम area of rectangle. Area of rectangle. Okay, तो एरिया ऑफ रेक्टेंगल क्या होता है? लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेड्थ, यानी कि लंबाई गुणे चौड़ाई। दूसरा हमारा फॉर्मूला आएगा area of square. Area of square क्या होता है आपको मालूम है, इसमें चारों साइड का माप कैसा होता है, सेम होता है। मीन्स यहाँ पर आपका आंसर आएगा लेंथ का स्क्वायर। अब बात आती है हमारे सामने ट्रायंगल की। अगर मैं आपके सामने ट्रायंगल की बात करूं तो ट्रायंगल के लिए अलग-अलग फॉर्मूला है। अब अलग-अलग फॉर्मूला है, वो क्यों अलग-अलग है वो भी मैं आपको बता रहा हूं, क्योंकि हमारे ट्रायंगल दो पार्ट में डिवाइड होते हैं। एक उनके जो टाइप्स हैं, एक उनकी साइड के बेस के आधार पर होते हैं और दूसरे जो टाइप होते हैं उनके एंगल के आधार पर होते हैं। मीन्स हमारे पास जो फॉर्मूला है उसमें हमारा पहला है रेक्टेंगल की बात करते हैं हम, सॉरी राइट एंगल ट्रायंगल की बात करते हैं। तो राइट एंगल ट्रायंगल में जिस ट्रायंगल में एक एंगल 90 का हो वो क्या कहलाता है आपका राइट एंगल ट्रायंगल। एक दूसरा ट्रायंगल होता है जिसका फॉर्मूला है वो है इक्विलेटरल सेवन सेवन सेवन। तो आपको देखकर ही पता चल रहा होगा कि जिस ट्रायंगल में तीनों साइड इक्वल होती है वो हमारा इक्विलेटरल ट्रायंगल कहलाता है। और तीसरा आपका स्केलिन ट्रायंगल, जिसमें तीनों की तीनों साइड क्या होती है, अलग अलग होती है। जैसे कि एक एग्जांपल दिया है यहाँ पर, जैसे मैं इसका नाम एक्स वाई जेड दे दूं, इसका नाम मैं ए बी सी दे देता हूं और इसका पी क्यू आर दे देता हूं। तो आपके जो अलग अलग ट्रायंगल हैं वो आपको अलग अलग फॉर्म में दिख रहे हैं। ये आपको राइट एंगल ट्रायंगल दिख रहा है, ये आपको इक्विलेटरल ट्रायंगल दिख रहा है और ये आपका स्केलिन यानी विषमबाहु त्रिभुज, जिसे हिंदी में हम क्या बोलते हैं, विषमबाहु त्रिभुज कहते हैं। तो इन तीनों के अपने अपने क्या है, फॉर्मूला है। अगर आपके सामने मैं सबसे पहले बात करूं इस ट्रायंगल की, तो लिखेंगे हम क्या, area of right angle triangle वो रहेगा आपका one upon two, one upon two altitude multiply base. देखिए मैं यहाँ पर ये लाइन खींच रहा हूँ, ये इसका एल्टीट्यूड है और ये इसका बेस है। तो हमारा आंसर क्या आएगा, one upon two altitude multiply base. Okay, दूसरा हमारा जो ट्रायंगल है वो है इक्विलेटरल ट्रायंगल, तो उसका फॉर्मूला हम लिखेंगे एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल, जो कि रूट थ्री बाय फोर, क्या लिखेंगे हम, रूट थ्री बाय फोर।
into side square, यानी कि जिस साइड का माप आपका दिया होता है वो साइड का स्क्वायर आपको करके रूट थ्री बाय फोर में क्या कर देना है, मल्टीप्लाई कर देना है। और तीसरा जो है स्केलिन यानी कि विषमबाहु त्रिभुज, यानी कि इसका ट्रायंगल, इस ट्रायंगल का एरिया निकालने के लिए हमारे पास ऊंचाई होनी चाहिए। तो इसका फॉर्मूला जो आएगा आपका वो रहेगा area of triangle is equal to one upon two height into base. Okay, अब हमारे सामने एक बात और आ रही है कि सर अगर मान लो कि ये ट्रायंगल में हमें ये जो मैंने लाइन खींची है यानी कि हाइट, ऊंचाई, अगर ये ना दी हो तो हम कैसे इसका आंसर निकालेंगे? तो उसके लिए एक फॉर्मूला है जिसे हम बोलते हैं हेरॉन्स फॉर्मूला। क्या कहते हैं उसे हम? हेरॉन्स फॉर्मूला। जिस ट्रायंगल में कोई हाइट ना दी हो यानी कि एल्टीट्यूड का माप ना दिया हो तो उसका आंसर हम किससे निकालेंगे? हेरॉन्स फॉर्मूला, जो कि इस तरह से हम हेरॉन्स फॉर्मूला की भी बात करेंगे। हेरॉन्स फॉर्मूला, हेरॉन्स फॉर्मूला के अकॉर्डिंग हमें ट्रायंगल का एरिया कैसे फाइंड करना है, तो उन्होंने सबसे पहले इसकी हाफ पेरीमीटर फाइंड की थी। हाफ पेरीमीटर का मतलब होता है, पेरीमीटर का मतलब आपको मैंने बताया हुआ है कि सम ऑफ थ्री साइड, और सम ऑफ थ्री साइड को टू से डिवाइड कर दोगे तो वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगी? हाफ पेरीमीटर में। बिल्कुल सही जा रहे हैं हम लोग, यानी कि S is equal to half perimeter को मैं यहाँ पर क्या कहूँगा, S कहूँगा। S is equal to, suppose ये A है, ये B है और ये C है, तो फॉर्मूला बनेगा A plus B plus C upon two. तो ये जो वैल्यू हमें मिलेगी वो किसकी मिलेगी? S की। ओके, अब हम S निकालने के बाद, S निकालने के बाद जो एरिया ऑफ ट्रायंगल का फॉर्मूला है वो देखेंगे। Means area of triangle is equal to क्या फाइंड करना है हमें? एरिया फाइंड करना है। तो इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा? Under the root S, S minus A, S minus B and S minus C. और उसका आप बाद में क्या करना है, स्क्वायर रूट निकाल लेना और वो आप इजीली क्या कर सकते हो, फाइंड कर सकते हो। अब आप सोच रहे होंगे सर स्क्वायर रूट हम कैसे निकालेंगे, तो स्क्वायर रूट निकालने के लिए भी मैंने आपको एक वीडियो दे रखा है। इससे पहले के वीडियो में स्क्वायर रूट फाइंड करने की ट्रिक मैंने दे रखी है, उस ट्रिक का यूज़ करके भी आप क्या कर सकते हो, ये फाइंड कर सकते हो। तो आपको एकदम इजी समझ में आ गया होगा ये area of triangle. Area of triangle का कोई पर्टिकुलर एक फॉर्मूला नहीं है। ओके, अब हम बात करते हैं हमारा तीसरा शेप, सॉरी फोर्थ नंबर का शेप, जिसे हम बोलते हैं सर्कल। और एरिया ऑफ सर्कल तो सभी बच्चों को आता है, पाई आर स्क्वायर. तो एरिया ऑफ सर्कल क्या हो जाएगा, Is equal to pi r square. अच्छा, पाई आर स्क्वायर में ये भी बता देता हूँ, पाई का मतलब होता है 3.14 और 22 डाउन 7, ओके। और आर का मतलब होता है त्रिज्या, जिसे अंग्रेजी में कहते हैं रेडियस। तो आप लोगों को एरिया रिलेटेड फार्मूला जो मैंने शेप बनाए हुए हैं वो समझ में आ गए होंगे। इस तरह आज हमने पेरीमीटर और एरिया रिलेटेड फार्मूलाज देखे जो सभी इन शेप्स पर डिपेंड थे। नेक्स्ट वीडियो में we will learn about the more other formulas like a cylinder, second आपका रहेगा cube, cuboid, cone, frustum of cone, major segment, minor segment, minor length, major length etcetera. इस तरह के और भी फार्मूलाज जो हैं वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में एक्सप्लेन कर कर बताऊंगा। Thank you.